Hello everyone, welcome to our channel MCB MCB. Friends, आज एक बहुत ही सिंपल एंड easymethod से ग्रैंड bridalsareekuchu डिज़ाइन बनाएंगे। ये डिज़ाइन बिगनर्स, नॉन क्रोशेटर्स भी आसानी से बना सकते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पे इन दोनों कलर को six six strands of silk thread बना लिया है। फ्रेंड्स, हमें इन दोनों को मशीन से बनाया हुआ है, उसका लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया है, वो वीडियो आपको इजीली मिल जाएगा। नेक्स्ट हमें Square beads लिए हैं। एक साड़ी के लिए हमें इन बीड्स को मिनिमम टेन ग्राम्स लेना है। नेक्स्ट हमें सबसे Small size के silver beads लिए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, हमने नीडल लिया है nine number zero point eight five M M का है। इसी Krosha needle से हम इजीली साड़ी कुचू डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले हमें फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए इस six strands of silk thread के दो राउंड्स बनाते हुए धागा लेके नीडल में हम बाहर आएंगे। ये एक स्लिप not बन जाएगा। नेक्स्ट हमें स्क्वायर बीड लेना है। स्क्वायर बीड का ये जो होल है, इस होल के वन साइड से हमें वर्क को स्टार्ट करना है। यहाँ से नीडल को पास करते हुए सबसे पहले हमें सिंगल क्रोशेट से इस थ्रेड को अटैच कर लेना है। इस बीड पे अच्छे से अटैच करने के बाद नेक्स्ट हमें एक चेन स्टिच वर्क करना है। उसके बाद नीडल में धागा फोल्ड करते हुए धागा लेके बाहर आएंगे, दो लूप्स को एक कर देंगे, फिर से नीडल में धागा फोल्ड करके दो लूप्स को एक कर देंगे। ये एक डबल क्रोशेट बन जाएगा। फ्रेंड्स, जो हमने स्टार्टिंग में सिंगल क्रोशेट और उसके ऊपर एक चेन स्टिच वर्क किया हुआ है, वो भी एक as a double crochet consider हो जाएगा। सो हमने यहाँ पे total twenty one double crochet work करने हैं। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे total five double crochet work कर लिए हैं। इसी तरीके से हमें इस पूरे बीड पे हमें total twenty one double crochet work करने हैं। Twenty one double crochet work करने के बाद इस बीड को टर्न करते हुए बैक साइड थोड़ा सा धागा खींचते हुए नीडल में हमें एक Small size का बीड लेना है और इन थ्रेड में स्लोली पास कर देना है। नेक्स्ट वाला ये जो डबल क्रोशेट है, इसमें से नीडल को पास करते हुए सिंगल क्रोशेट से इस बीड को हमें अटैच कर देना है। नेक्स्ट वाले लूप में से नीडल को पास करते हुए एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। उसके बाद थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए नीडल में एक Small size का बीड लेंगे और इन थ्रेड्स में स्लोली पास कर देंगे। नेक्स्ट हमें ये जो नेक्स्ट वाला डबल क्रोशेट है, इसमें से नीडल को पास करके एक सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। इसके नेक्स्ट वाले लूप में एक सिंगल क्रोशेट वर्क करेंगे। फिर से धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए नीडल में एक बीड लेना है और इन थ्रेड्स में स्लोली पास कर देना है।
इस बीड को सिंगल क्रोशेट से अटैच कर देना है। फ्रेंड्स, इन Square beads को यूज़ करते हुए मैंने और भी Krosha kuchu डिज़ाइंस बनाए हुए हैं, उन सभी का लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, वो videos आपको इजीली मिल जाएंगे। ऑल्सो Krosha kuchu tassels design का एक अलग प्लेलिस्ट बनाते हुए उसका लिंक वीडियो के एंड में डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहाँ से वो videos आपको मिल जाएंगी। और इसी तरीके से हमें कंटिन्यू करना है। लास्ट में हमें थोड़ा सा धागा बाहर खींचते हुए एक बीड लेना है। इस बीड को इन थ्रेड्स में स्लोली पास करते हुए ये जो लास्ट वाला जो डबल क्रोशेट है इसमें से नीडल को पास करके हमें यहाँ पे सिंगल क्रोशेट वर्क करना है। नीटली लास्ट में एक सिंगल क्रोशेट वर्क करेंगे। और अब नेक्स्ट हमें धागे को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए एक्सेस silk thread को हमें कट कर लेना है और इन धागे को हमें बाहर निकाल देना है। ये एक नॉट बन जाएगा। और अब नेक्स्ट हमें ये जो एक्स्ट्रा जो थ्रेड्स हैं इन्हें हमें नीडल की मदद से बैक साइड लेना है। ये जो डबल क्रोशेट हमने बनाया हुआ है इसमें से नीडल को पास करके इन धागे को हम बैक साइड लेंगे। इस तरीके से नीटली इन थ्रेड्स को बैक साइड लेने के बाद ये देख सकते हैं ये फ्रंट साइड है। बैक साइड हमें एक्स्ट्रा इस थ्रेड को कट करके फैब्रिक ग्लू लगाना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें एक साड़ी के लिए मिनिमम 24 टू 28 पीसेस बनाने हैं। और अब नेक्स्ट हमें इन्हें पल्लू पे स्टिच करना है। सबसे पहले हमें जो हमारे पल्लू का कलर है उसी कलर का हमें Cotton thread लेना है। और ये जो हमने बीड स्टिच किया हुआ है इसके नज़दीक, बिल्कुल नज़दीक से हमें यहाँ से ये जो मार्क है यहाँ से हमें नीडल को बैक साइड से पास कर लेना है। सेम प्लेस में से दोबारा से नीडल को पास करते हुए एक नॉट बनाएंगे और इस थ्रेड को अटैच कर लेना है। उसके बाद नीडल में हमें एक Small size का silver बीड लेना है। इस बीड को हमें नीडल में से पास करने के बाद नेक्स्ट हमें Square बीड का ये जो होल है यहाँ से हमें नीडल को पास कर लेंगे। उसके बाद एक सबसे Small size का silver बीड, नेक्स्ट हमें उससे थोड़े से बिग साइज़ का टू एम एम का silver बीड, इस तरीके से हमें दो बीड्स लेने हैं। इन दोनों बीड्स को नीडल में पास करने के बाद ये जो टू एम एम का बीड है इसे छोड़ के इस Small size का बीड, Square बीड, उसके बाद एक और ये जो स्मॉल बीड है इस बीड, इन तीनों में से हमें नीडल को एक साथ पास कर लेना है और स्लोली धागा खींच लेना है। ये तीनों बीड्स में से नीडल को पास करते हुए नीडल को हमें बैक साइड लेना है। पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड हमें पहले एक नॉट बनाना है। अच्छे से टाइट नॉट बनाएंगे।
नेक्स्ट हमें इसके थोड़े से डिस्टेंस में से ये जो बीड है इसके नज़दीक यहाँ से हमें नीडल को पास कर लेना है। इसके बाद इस बीड के नज़दीक से नीडल को पास करते हुए इस साइड भी हमें स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें दोनों साइड नीटली स्टिच कर लेने हैं। इससे ये बीड्स बिल्कुल भी ट्विस्ट नहीं होंगे, वर्क बहुत ही नीट आएगा। नेक्स्ट हमें इस नीडल को बैक साइड लेते हुए बैक साइड एक और नॉट बनाना है और एक्स्ट्रा Cotton thread को कट कर लेना है। फिर से हमें इस थ्रेड में एक नॉट डाल लेना है। नेक्स्ट हमें इस साइड से थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास कर लेंगे और राइट साइड से ये जो डिज़ाइन हमने बनाया हुआ है इसमें से नीडल को पास करके यहाँ पे भी हमें एक दो नॉट्स बनाने हैं। अच्छे से स्टिच करने के बाद एक और नॉट बनाएंगे और नीडल को हमें पल्लू के बैक साइड लेना है। पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड हमें एक और नॉट बनाना है और अब नेक्स्ट हमें एक्स्ट्रा इस Cotton thread को हमें कट कर लेना है। फ्रेंड्स, आप जो देख सकते हैं हमने यहाँ पे ये दो बीड स्टिच कर लिए हैं, ये बिल्कुल भी ट्विस्ट नहीं हो रहे हैं। इसी तरीके से आप एक और टाइप से भी स्टिच कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें ये जो Small size का लास्ट वाला बीड है इससे मेजरिंग करते हुए वन एंड हाफ इंच के डिस्टेंस पे हमें मार्क कर लेना है। उसके बाद ये जो हमने मार्क किया हुआ है two strands of cotton thread लेके एक नॉट डाल लेना है। इस मार्क के बैक साइड से हमें नीडल को पास कर लेंगे। सेम प्लेस में से दोबारा से नीडल को पास करते हुए एक नॉट बनाना है। और अब नेक्स्ट हमें एक Small size का सिल्वर कलर का बीड, उसके बाद वर्क किया हुआ स्क्वायर बीड लेना है। इस बीड में से नीडल को हम पास कर लेंगे। उसके बाद सबसे Small size का एक silver बीड, नेक्स्ट हमें उससे भी थोड़े से बिग साइज़ का टू एम एम का silver बीड लेना है। इन दोनों बीड्स को नीडल में पास करते हुए इस बिग बीड को छोड़ के सिर्फ इस स्मॉल बीड, स्क्वायर बीड और ये जो स्मॉल बीड, इन तीनों में से नीडल को हमें वापस पास कर लेना है। बिना गैप छोड़े अच्छे से टाइटली हमें इन्हें स्टिच कर लेना है। बैक साइड नीडल को हम पास कर लेंगे। नेक्स्ट हमें पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड एक दो टाइट नॉट्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप सिर्फ सेंटर में स्टिच करते हुए भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये ट्विस्ट होते हैं, दोनों टाइप से आप स्टिच कर सकते हैं। एक्स्ट्रा इस Cotton thread को हमें कट कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें एक और बीड को यहाँ पे स्टिच करना है। उसके बाद वन एंड हाफ इंच के डिस्टेंस पे बीड्स को स्टिच करते हुए वर्क को कंप्लीट कर लेना है।
फ्रेंड्स, सभी Square beads को स्टिच करते हुए हमने वर्क को कंप्लीट कर लिया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस डिज़ाइन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.